नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर आलोक सिंग राठोड, एवार फिर आज रूँ इस मेरी यूट्यूब चैनल डॉक्टरा आलोक सिंग राठोड पर तो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जूरू दबा दें ताकि जो आने वाली वीडियो उसके नोटिफिकेशन है वो जल से रंद आप तक पहुंच सके तो आईए दोस्तों आज हम बात करेंगे जो पैरासीटामोल टेबलेट आती है उसके बारे में इसके क्या-क्या मोड अप एक्शन होते हैं ये किस तरीके से हमारे शरीर के उपर काम करती है और इसके साइड इफेक्ट और इसके लग्षन का हैं और डोक्टर इसकी डोसें क्या-क्या देते हैं ताकि इसका बैटरी रिजल्ट हमारी सरील को प्राव्त हो सके तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सिटामोल किस प्रकार की ड्रग है पैरसीटामोल एक एंटी-पारेटिड और ऐनालिज्य ज़ंग है जो आपको किसी भी medical store पे आसानी से उपलब हो सकती है अगर इसके बात करें कि किस तरीके की ड्रग मार्केट में या फार्मासोटिकल कंपनी को दोरा बनाई जाती है उसके बारे में तो इनली एक anti-piratic ड्रग है और एक analytic effect देने वाली ड्रग है ये एक OTC ब्रांड है यानि कि आपको किसी भी counter पे बिना doctor की prescription के या आसानी से उपलब दो सकती है ये एक NSAID product है यानि कि non-isteral जो anti-inflammatory drug होती है उस तरह की ड्रग है WHO की जो list है उसमें most commonly used tablet की रूप में paracetamol सबसे number one बनी होई है अब बात करते हैं इसे cup cup देते हैं इसका जनरली जो उपयोग किया जाता है वो है fever में किसी प्रकार का जो हमारी body के अंदर temperature बढ़ गया है उस दोरान paracetamol जातर doctor देने की सला देते हैं जो हमारी body का temperature होता है वो 98 degree Fahrenheit होता है यानि कि जब 98 degree से हमारी body का तापमन अधिक हो जाता है तो doctor paracetamol की जो tablet है उसकी देने की सला देते हैं साथ ही साथ इसका उपयोग तब करने की सला देते हैं जब हमारी सरीर में किसी प्रकार का pain हो जाता है जैसे की fever हो गया हो या फिर fever के साथ हैडेक हो गया हो टूतेक हो गया हो या फिर हमारे मस्पेशियो में joint pain में या फिर हमें किसी प्रकार का दर्द महसूस होने लग गया हो तब भी paracetamol एक तरीके का drug है जो हमारे pain को जल्दी से जल्दी relief कर सकता है अब बात करते हैं जो doses हैं उसके बारे में जनरली जो इसके doses देखे गए हैं वो है 10-15 mg पर kg के साथ से यानि कि अगर कोई 10 किलो का बच्चा है उसको 100 mg टेबलेट दिन में 3 बार डोक्टर की सला परामर्ष के बाद खाना खाने के बाद देने की डोक्टर सला देते हैं अब दोस्तो हम बात करेंगे कि इसके precautions वगजारा क्या क्या होते हैं यानि कि इसको कब-कब लीना चाहिए और या फिर जब लेना चाहिए तो इसके साथ क्या क्या precautions हमें देखने चाहिए precautions की बात करें तो जो liver और kidney disease वाले patient है उनको डॉक्टर बहुत निगरानी के दोरान इस tablet का उप्योग करने की सला देते हैं ताकि उनके liver पे और kidney पे किसी प्रकार का side effect को कोई भी समस्या ना हो अब दोस्तों हम बात करते हैं इसके mode of mechanism की यानि की parasitamol किस तरीके से हमारी body में काम करती है ताकि जो हमारा fever है यानि कि जो हमारा body का temperature है वो high ना हो और maintain हो सके और हमें किसी प्रकार का जो temperature है वो हमारी body का ना बढ़े इसके mode of mechanism की बात करें तो हमारी सरीर में जब भी 98 degree से उपर जब तापमान बढ़ जाता है हमारी body का इसका मतलब है कि हमें किसी bacterial infection की बेह से या फिर fungal infection की बेह से हमारी जो body है उसका तापमान गड़ बढ़ा गया है ये तब होता है जो हमारे सरीर के अंदर से prostaglandine जो नाम का तरल पदार्थ होता है उसका level इस तर बढ़ जाता है जिसके वैसे जो हमारी bacterial infection है या फिर किसी प्रकार का infection है उसका इस तर बढ़ जाता है और हमारी जो body का तापमान है वो बढ़ने लग जाता है ये paracetamol है इसका mechanism होती है ये जो prostaglandine जो नाम का तरल पदार्थ है उसको block कर देता है यानि उसका जो इस तर है उसको बढ़ने से रोग देता है जिसके लिए हमारी जो body के अंदर तापमान है वो वापस से normal हो जाता है और हमारी body के अंदर जो fever होता है वो दीरे-दीरे कतम होने लग जाता है अब बात करते हैं इसके side effect के बारे में तो generally जो इसके side effect देखे गए हैं वो है nausea होना यानि सर में चक्कर आने लग जाना dizziness होना या weakness होना हमें बार-बार उल्टी होने लग जाती हो या फिर हमारे जो lever और kidney है अगर उसको overdose कर लेंगे हम paracetamol का overdose है वो ले लेंगे तो kidney और जो lever है उसकी सूजन या उसकी समस्यां बढ़ने लग जाएंगी अगर आपको ऐसा कुछ होता है paracetamol लेने के बाद तो आप तुरंत प्रवाब से इसका composition रोक दीजे ताकि आप डॉक्टर की सलापरामर्स के बाद ही इसको दुबारा यूज करिए ये अगर वीडियो मेरी informative और interesting लगी हो तो आप इससे जाला जाला share करिए ताकि जो लोग paracetamol के बारे में जानकारी चाते हों वो paracetamol की जानकारी इस वीडियो के मादधम से ले सके इस वीडियो को अंतर तक देखने के लिए आप बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू